हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे, अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। हो सकता है कुछ बच्चों ने शुरुआत से बहुत अच्छे से पढ़ाई करी होगी और ऐसे भी बहुत सारे बच्चे होंगे जिन्होंने बहुत ज़्यादा पढ़ाई नहीं करी, बस स्कूल टेस्ट आया, बस इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कर लिए, हो गया। लेकिन अब चाहते हैं कि जुलाई से अच्छे से पढ़ाई करना शुरू करें और अपनी नवंबर तक की पढ़ाई को बहुत अच्छी तरीके से करें, जिससे कि बोर्ड एग्जाम में अच्छा स्कोर आए और आपके नवंबर में प्री बोर्ड भी आते हैं तो प्री बोर्ड में भी अच्छा स्कोर कर पाए। ठीक है, तो इस वीडियो में यही सब बात करने वाले, क्योंकि देखो एक बात जान लो, अगर तुम आज सीरियस नहीं हुए तो देखो सीधी सी बात है, तुम्हारा कॉन्सेप्ट बिल्ड नहीं होगा, फिर तुम लास्ट मोमेंट पे रट्टा मारोगे और लास्ट मोमेंट पे रट्टा मारने से नंबर नहीं आते हैं। आज की डेट में अगर आपके कॉन्सेप्ट अच्छे नहीं है, आपने अप्रोच अच्छी नहीं बनाई है, तो आप मैथ्स जैसे सब्जेक्ट में तो आप अच्छा स्कोर नहीं कर सकते। ठीक है, तो आपको मैं सारी चीजों के बारे में बताऊंगा, मैथ्स साइंस एसएसटी के बारे में कि आप कैसे प्लान करें। सारा सब्जेक्ट का सिलेबस भी आपको नहीं पता होगा तो सिलेबस भी देख लेना, सारी चीजें हैं। तो आपको करना क्या है, रोड मैप की अगर मैं बात करूं, देखो रोड मैप में आपको ये ध्यान रखना है कि आपको पहले सबसे पहले ये डिसाइड कर लो कि सबसे टफ सब्जेक्ट कौन सा लग रहा है। ठीक है, और मैं जितना जानता हूं मैक्सिमम बच्चों को मैथ्स टफ लगता है और फिर कभी-कभी साइंस एस टी भी हो सकता है। तो आप लोग कमेंट सेक्शन बता देना कौन सा टफ सब्जेक्ट आपके लिए है। ठीक है, तो आप कमेंट सेक्शन सब सब्जेक्ट लिख दोगे ना, मैं समझ जाऊंगा। मान लो आपने सब्जेक्ट लिख दिया मैथ्स, तो समझ जाऊंगा कि आपके लिए मैथ्स टफ सब्जेक्ट है। ठीक है, तो सबसे पहले तो आप डिसाइड करो कि अगर आपको मैथ्स सब्जेक्ट टफ लग रहा है, ठीक है, ये जो भी सब्जेक्ट टफ लग रहा है, तो आप क्या करें, रोड मैप में जो भी रोड मैप आप बनाओगे, जो मैं आपकी हेल्प भी करूंगा अभी, उसमें आप क्या करें, उस सब्जेक्ट को सबसे ज्यादा टाइम दीजिए, मोर टाइम, मतलब क्योंकि अगर आप टफ सब्जेक्ट में ज्यादा टाइम नहीं दोगे तो काम नहीं चलेगा। मान लो आप दिन के फाइव आवर्स पढ़ाई करते हैं, फाइव आवर्स, तो भाई जो टफ सब्जेक्ट है उसमें टू एंड हाफ आवर्स दो और two and half hours other subject को दो, मतलब बाकी आप जितने घंटे पढ़ाई करते हो। ठीक है, तो कितना पढ़ना है आपको, किस मंथ में पढ़ना है वो तो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन आप ये ध्यान रख लो, पहले सबसे पहले आज ये डिसाइड कर लो तुम्हें टफ सब्जेक्ट कौन सा लगता है, उसमें तुम्हें ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि प्रैक्टिस नहीं करोगे और कई बार क्या ना हम हार्ड चीजों से बचने की कोशिश करते हैं। मान लो आपको मैथ्स हार्ड लगता है, सोचोगे कल कर लेंगे, परसों कर लेंगे, और ऐसे ही कर करके दिन निकल जाएंगे, फिर लास्ट मोमेंट में तुम रट्टा मारने की कोशिश करोगे, भैया लास्ट मोमेंट पे रट्टा मारोगे नंबर नहीं आएंगे, ये ध्यान रखो, रट्टा मारने से नंबर नहीं आएंगे, कॉन्सेप्ट क्लियरिटी से नंबर आएंगे। ठीक है, तो अगर मैं आपको बात करूं, सब सिलेबस की बात करूं, तो आपको पता है क्लास टेंथ में आपका मैथ होगा, साइंस होगा, एसएसटी होगा, इंग्लिश होगा, हिंदी होगा, कोई ऑप्शनल सब्जेक्ट में संस्कृत ले रखा होगा, मतलब एडिशनल सब्जेक्ट तो है ही। तो मैथ, साइंस, एसएसटी जो तीन हमारे कोर सब्जेक्ट हैं जिनमें बच्चे सबसे ज्यादा स्टडी करते रहते हैं इन सब्जेक्ट की, तो इनमें आपको कैसे स्ट्रेटजी करना है अब से, तो मैं आपको बताता हूं कि जैसे सबसे पहले मैं बात करूं मैथ्स की, अगर मैं बा-, बात आपसे करूं तो मैथ्स में अगर आप देखोगे तो अगर रियल नंबर की मैं बात करूं, ठीक है, अगर मैं आपसे बात करूं रियल नंबर की, पॉलिनोमियल की, ये दो छोटे चैप्टर्स हैं NCERT में, ठीक है। तो अब आप क्या करेंगे, जैसे ये दो छोटे चैप्टर्स हैं रियल नंबर एंड पॉलिनोमियल्स, इनको आप जुलाई में कंप्लीट कर लो, अगर नहीं करा तो, ठीक है। अब आपको सर ये तो कर लिए मैंने, ठीक है, तो आपने अगर ये कंप्लीट कर लिया है तो आप एक्स्ट्रा क्वेश्चंस करो, ठीक है। और एक्स्ट्रा क्वेश्चंस कहां से मिलेंगे, टेलीग्राम पे मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस अपलोड कर रखे हैं, फिर से एक बार अपलोड कर दूंगा, आप लोग टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना। तो क्या करना है, जुलाई मंथ्स में क्या करना है, मुझे जितना आइडिया है जुलाई मंथ्स का, आपके स्कूल में लगभग में छह चैप्टर कंप्लीट हो गए होंगे या हो रहे होंगे, प्रोसेस में चल रहे होंगे ये चैप्टर्स। अगर लाइन से आपके स्कूल में चल रहे हैं, किसी स्कूल में हो सकता है ट्रिग्नोमेट्री पहले स्टार्ट कर दिया, अदरवाइज मुझे जितना आइडिया, जितने बच्चों को मैं ऑफलाइन पढ़ाता हूँ, तो मैक्सिमम स्कूल में इस टाइम तक ट्राइंगल्स तक पहुंच गए हैं, ठीक है। तो अब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि जुलाई में तुम्हें सिर्फ ये दो चैप्टर करने हैं, अपने स्कूल में कोचिंग्स में तुम अपनी पढ़ाई तो कर ही रहे हो ना इन चैप्टर्स की, ठीक है, तो वो सब करते रहो, लेकिन इन दो चैप्टर को बिल्कुल कॉन्सेप्ट के साथ, कॉन्सेप्ट के साथ रिवाइज कर लो। क्या कर लो, रिवाइज। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि तुम्हें सिर्फ जुलाई में दो चैप्टर करना है, मतलब मेरा कहने का मतलब ये है तुम अपने स्कूल में कोचिंग में ये सारे चैप्टर्स पढ़ रहे होगे, हो सकता है तुम्हारा सिक्स चैप्टर चल रहा हो, ठीक है। जैसे मैंने अपनी, मतलब मैं अपनी ऑफलाइन कोचिंग की बात कर रहा हूं, मैंने वहां पे आप करवा दिया, मैं अभी कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री पे हूं, इस सेवन चैप्टर पे हूं, ठीक है, और एक दिन में ये भी कंप्लीट हो जाएगा। तो कहने का मतलब मेरा ये है कि आप लोग क्या करें, जो स्कूल में चल रहा है कोचिंग में वो फॉलो करें, ठीक है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि बहुत तगड़े तगड़े क्वेश्चंस कर लो, बहुत हाई लेवल के अभी से कर लो, नहीं। तो अगर आपने अभी तक बिल्कुल प्रैक्टिस नहीं करी है तो आप लोग क्या करें, इस जुलाई में कम से कम दो चैप्टर शुरुआत के बहुत स्ट्रॉन्ग कर लें, मतलब उसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, एक्स्ट्रा क्वेश्चंस जो है मैं टेलीग्राम पे डाल दूंगा, आप लोगों खूब प्रैक्टिस करो, ठीक है। अच्छा, ये ऐसे करते जाओ, फिर डिसाइड करो क्या सिलेबस तुम्हारा आगे चलता रहेगा। मैं फिर से बोल रहा हूँ, कंफ्यूज मत हो जाना, मतलब तुम्हारा सिलेबस हो सकता है स्कूल में कोचिंग में यहाँ पे चल रहा है, उसको चलाते रहो, उसमें भी एक्स्ट्रा प्रैक्टिस कर रहा है अच्छी बात है, नहीं कर रहा तो मैं जो सिस्टम बता रहा हूँ उससे चलो। तो तुमने क्या करा, जुलाई में तुमने ये कर लिया दो चैप्टर्स, ठीक है, क्योंकि अब जुलाई काफी निकल भी गया इसलिए। फिर आपने अगस्त में ये चार चैप्टर्स पकड़ लिए, इनको स्ट्रॉन्ग कर लिया। सितंबर में तुमने ये चार चैप्टर पकड़ लिए, इनको स्ट्रॉन्ग कर लिया, और अक्टूबर में तुमने इनको स्ट्रॉन्ग कर लिया। ये जो फोर चैप्टर्स मैंने यहां लिख रखे हैं, तो होगा क्या, तुम्हारे ब्रेक ब्रेक करके तुम्हारे सारे चैप्टर्स स्ट्रांग हो जाएंगे। सिलेबस में ढील मत करना, सिलेबस जैसा चल रहा है वैसे चलने दो, ठीक है, पढ़ते रहो, NCERT लगाते रहो, लेकिन जब एक्स्ट्रा प्रैक्टिस करनी तो इस बार मंथ वाइज ऐसे डिसाइड कर सकते हो। थोड़ा चेंज बस इतना सा कर सकते हो कि मान लो अगर तुम्हारे स्कूल में कोई टेस्ट है, ठीक है, तो तुम पर्टिकुलर वही चैप्टर कर लो, समझ रहे हो, जो तुम्हारे स्कूल टेस्ट में आने वाला है पर्टिकुलर चैप्टर कर लो, क्योंकि भाई उसी चैप्टर से तुम्हें नंबर मिलेंगे, ठीक है। तो जब टेस्ट आ जाए तो ठीक है, आप वो चैप्टर कर सकते हैं जो काम का है, उतने से काम करेंगे। वैसे सेम पैटर्न पे आपको क्या करना है, सेम पैटर्न पे साइंस में आप डिवाइड कर लो, ठीक है, मैंने ये डिवाइड कर रखा है, तो आप क्या करें, फिर से वही सेम चीज मैथ्स जैसी कि मैथ्स में मैंने चार कैटेगरी में डिवाइड करा है, वैसे ही आप क्या करें, पढ़ते अपना रहें, स्कूल में जैसे पढ़ाया जा रहा है वैसे ही पढ़ते रहें, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जो अच्छे तरीके से रिवाइज करना है, ठीक है। अच्छा, आपको मैं साइंस के भी नोट्स प्रोवाइड कर दूँगा टेलीग्राम पे, ठीक है, मतलब ये जितने भी चैप्टर्स हैं ना साइंस के, साइंस के भी नोट्स प्रोवाइड कर दूँगा, ठीक है, तो आप लोग टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लेना। तो जैसे मान लो आपने दो चैप्टर ये स्ट्रॉन्ग कर लिए, ठीक है, फिर ऐसी जी जुलाई में कर लिया, ठीक है, ये अगस्त में आपने कर लिया, ये आपने सितंबर में कर लिया और ये अक्टूबर में। लेकिन यहाँ पे क्या है कि फिजिक्स केमिस्ट्री बायो का चक्कर है, तो आप क्या करें, अपने हिसाब से भी मैं कहूँगा एक टाइम टेबल बना ले कि आपको कौन से चैप्टर स्ट्रॉन्ग करने हैं, ठीक है, क्योंकि हो सकता है आपके स्कूल में कोई पेपर आ रहा हो, वो जो चैप्टर आ रहे हैं उनको आप स्ट्रॉन्ग करिए। मतलब कहने का मतलब ये सिलेबस चलाते रहो, स्ट्रॉन्ग वो चैप्टर करो जो स्कूल टेस्ट में आने वाला है, क्योंकि देखो स्कूल टेस्ट में भी आपके ट्वेंटी मार्क्स का जो इंटरनल है वो डिपेंड है जो आप स्कूल टेस्ट देते हो, बिहेवियर कैसा है, नोटबुक सबमिट करी कि नहीं करी। तो अगर आप अच्छा इंप्रेशन शुरुआत में बना के रखोगे तो बीस में बीस नंबर मिलेंगे ना वो ट्वेंटी। तो आप लोग देख लेना कौन सा चैप्टर आपके लिए जरूरी है। बाकी मैंने तो ये बनाई दिया आपके लिए कि आप इस तरीके से कर लें, और एसएसटी के लिए आप ये कर लें फॉलो, इस तरीके से मैंने चार कैटेगरी में डिवाइड करा, ये एक दो तीन चार, ठीक है। लेकिन मैं फिर से बोलूँ, आप क्या करो, सबसे पहले डिसाइड करो स्कूल में क्या आ रहा है, जो सिलेबस आगे चल रहा है, कोचिंग में कई बार बहुत आगे चलने लगता है सिलेबस, ठीक है, वो चलाते रहो, ठीक है, उनका वन शॉट देख लो वीडियो, क्या करो उनके लिए वन शॉट वीडियो देख लो, बस जल्दी से कंप्लीट हो जाए। लेकिन जब आपको स्ट्रॉन्ग करना है, डेप्थ करना है, तो वहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, सेल्फ स्टडी करनी पड़ेगी। क्या करना पड़ेगा, बिना सेल्फ स्टडी करने से आपको नंबर नहीं मिलेंगे, सेल्फ स्टडी करनी पड़ेगी, तभी आपका कॉन्सेप्ट बिल्ड होगा, तभी आप स्ट्रॉन्ग कर पाओगे। तो ये चीज आपको फॉलो करनी है, जुलाई टू अक्टूबर तक बोलूं, और नवंबर में तो आपके प्री बोर्ड होंगे। तो आप लोग क्या करना है, सबसे बढ़िया टाइम कम है, पहले वन शॉट देखो, ठीक है, मैथ्स के वन शॉट मैंने ऑलरेडी अपलोड कर रखे हैं, ठीक है। अगर मैं आपको फाइनल स्ट्रेटजी बता दूँ क्या करना है आपको, तो स्टडी टिप्स में आपको बता देता हूँ। स्टडी टिप्स में आपको क्या करना है कि आप क्या करें, स्टडी टिप्स में देखो आप लोग क्या करें, स्टडी टिप्स में अगर मैं बात करूँ तो आप क्या करो, सबसे पहले ये ध्यान रखो कि कौन से चैप्टर टफ है, कौन से इजी है, टफ चैप्टर्स को पहले करना है, ठीक है। तो आप लोग क्या कर सकते हो, वन शॉट देख सकते हो, क्या देख सकते हो, वन शॉट देख लो, ठीक है, वन शॉट देख लिए। वन शॉट देखने के बाद उस चैप्टर के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कर लो अभी के लिए, इतना काम करते जाओ साइड बाय साइड। क्या करना है, जो चैप्टर आपको स्ट्रॉन्ग करना है उसका वन शॉट पीवाईक्यू दोनों करना है, और जो चैप्टर सिर्फ एक बार बस पढ़ना है, मतलब अभी स्ट्रॉन्ग उतना नहीं करना है, उसके लिए सिर्फ वन शॉट कर लो। क्लियर है? सिंपल सिंपल तरीका क्या है, जुलाई से अक्टूबर तक की मैं बात कर रहा हूं। मैंने जो आपको पैटर्न दिया है, ये जो मैंने मैथ्स का दिया है, साइंस का दिया है, एसएसटी का दिया है, जैसे इसकी बात कर रहा हूं, तो क्या करना है, मान लो आपके स्कूल में कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री चल रहा है, कोचिंग में कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री चल रहा है, तो उसका मेरे प्लेलिस्ट से जाके वन शॉट वीडियो देख लेना। मैंने बहुत अच्छा बना रखा है, बीस पच्चीस मिनट के वीडियो है, ठीक है, उसकी प्लेलिस्ट लगा दूंगा। आपने कर लिया, पीवाईक्यू मत करो, पीवाईक्यू करो इन चैप्टर्स के शुरुआत से, जो जो चैप्टर्स करने हैं शुरुआत से, जुलाई में ये कर लो, अगस्त में, इस तरीके से। तो होगा क्या, तुम स्कूल के भी टच में रहोगे, कोचिंग के भी टच में रहोगे, और तुम पे बर्डन नहीं पड़ेगा। तुमने हर चैप्टर का वन शॉट देख लिया बीस बीस मिनट का, तुम्हारा एक कॉन्सेप्ट बन गया, ठीक है। प्रैक्टिस की जरूरत है तो प्रैक्टिस तुम यहां से करो, जैसे मैंने बताया जुलाई अगस्त सितंबर इस तरीके से। तो ऐसे करोगे चीजें बढ़िया हो जाएंगी, और तुम इस चीज को फॉलो करो, मतलब वन शॉट करो और पीवाईक्यू लगाओ, ठीक है। और क्या करना है, सबसे अच्छी इंपॉर्टेंट बात है, मॉक टेस्ट जरूर दो। मतलब क्या, जितना सिलेबस होता जाए उन सिलेबस से टेस्ट जरूर दो, ठीक है। मैं आपके लिए कुछ टेस्ट कंडक्ट करवाऊंगा, उसके लिए मैं अनाउंसमेंट करूंगा। अभी पहले आप पढ़ाई करना शुरू कर दो, ठीक है, अभी पढ़ाई करना शुरू कर दो, फिर मैं कुछ दिन बाद वीडियो लेके आऊंगा, टेस्ट कैसे आपके कंडक्ट करवाने, कैसे चीजें करनी, वो मैं करवा दूंगा, डोंट वरी, ठीक है। वो मैं, मेरी हेडेक है, वो मैं करवा लूंगा, टेस्ट वेस्ट सब हो जाएगा, ठीक है। तो म-, लेकिन टेस्ट देने जरूरी है, स्कूल में भी चल रहे हैं, बाकी मैं भी आपके टेस्ट लूंगा तो मैं उसमें करवा दूंगा। तो ये चीज आप फॉलो करेंगे ना तो डेफिनेटली आप अच्छा स्कोर कर पाएंगे बोर्ड एग्जाम में। मुझसे जो जो बनेगा आपके लिए मैं सब कुछ करूंगा, बस आपको मेहनत करनी है, मैं भी आपके साथ खड़ा हूं, दोनों लोग मिलकर मेहनत करते हैं और तबाही मचाते हैं, इस बार बोर्ड एग्जाम में फोड़ते हैं, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो अपना ख्याल रखें, पढ़ाई करते रहें। लास्ट में एक ही बात बोलूंगा कि आप सभी सफल हो। धन्यवाद।